हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज हम computer की अपनी फोर्थ क्लास में पढ़ने वाले हैं हार्डवेयर। तो आज का हमारा टॉपिक है हार्डवेयर। इससे पहले हमने थ्री क्लास को कंप्लीट किया है, जिसमें हमने पढ़ा basic of computer, development of computer और क्लासिफिकेशन ऑफ computer. तो दोस्तों आइए आज हम पढ़ते हैं हार्डवेयर। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे हार्डवेयर की डेफिनेशन। तो दोस्तों हार्डवेयर वे डिवाइस जो सॉफ्टवेयर को कमांड देते हैं या सॉफ्टवेयर की कमांड पे वर्क करते हैं, उसे हम हार्डवेयर कहते हैं। अब थोड़ा सा यहाँ पे हम डिफरेंस समझेंगे हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में। देखिए हार्डवेयर क्या होगा, जिसे आप छू पाओगे उसे हम कहते हैं हार्डवेयर, और सॉफ्टवेयर क्या होता है जिसे आप टच नहीं कर सकते। जैसे आपने कभी कभी सुना है ना कि computer का भैया सॉफ्टवेयर चला गया, तो सॉफ्टवेयर जाने का मतलब क्या है, अब आप उसको कमांड नहीं दे सकते, और सॉफ्टवेयर का काम है जो भी आप क्लिक करो उसको वो प्रोवाइड करे। ठीक है, I hope कि ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हार्डवेयर को हम दोस्तों क्लासीफाई कर लेते हैं। इसको हम तीन पार्ट में बांट के पढ़ेंगे। आपने अच्छे से नाम सुना होगा इनका। पहला होता है इनपुट डिवाइस, फिर हम पढ़ेंगे आउटपुट डिवाइस, और फिर हम दोनों डिवाइस पढ़ेंगे। मतलब कुछ कुछ ऐसी डिवाइस होती हैं दोस्तों जो इनपुट भी होती हैं और आउटपुट भी होती हैं। तो इसीलिए तीसरा जो हमारा है उसमें हम इनपुट आउटपुट दोनों को पढ़ने वाले हैं। तो इस video में हम सारी इनपुट डिवाइस को कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इनपुट डिवाइस से। तो दोस्तों इसकी डेफिनेशन होती है, जिन डिवाइस के द्वारा हम computer को डेटा, शब्द या निर्देश देते हैं उसे हम इनपुट डिवाइस कहते हैं। अब एग्जाम्पल से थोड़ा समझते हैं। जैसे आपका कीबोर्ड है, तो कीबोर्ड से आप जब जैसे कंट्रोल ओ में टाइप करूँगा तो वो क्या करेगा, कोई फाइल को ओपन करेगा। कंट्रोल एस में करूँगा तो वो फाइल को सेव करने का ऑप्शन देगा। तो वो कैसे पॉसिबल हो रहा है, ये इनपुट डिवाइस से पॉसिबल हो रहा है जो कि आप computer में लगा रहे हो बाहर से। इस तरीके से आपको समझना है। इनपुट डिवाइस क्या होती है, जिन डिवाइस के द्वारा हम computer को डेटा, शब्द या निर्देश देते हैं उसे हम इनपुट डिवाइस कहते हैं। अब सारी इनपुट डिवाइस को हम देख लेते हैं एक बार। तो कुछ इनपुट डिवाइसेस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में इन्हीं से पूछा जाता है, इनसे बाहर एक भी इनपुट डिवाइस नहीं जाएगी, और आएगी भी तो आप एनालिसिस करके उसको बता सकते हो। तो दोस्तों पहला है हमारा कीबोर्ड, फिर हम पढ़ेंगे माउस, फिर M I C R, O C R, O M R, B C R, track ball, joystick, speech recognition system, scanner, light pen, webcam, microphone, touch screen. तो अब हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों कीबोर्ड से। तो दोस्तों कीबोर्ड का आविष्कार किसने किया था, आपको याद रखना है, क्रिस्टोफर सोलेस ने किया था। किसने किया था? क्रिस्टोफर सोलेस ने। अब कीबोर्ड दोनों प्रकार के आने लगे हैं, एक तो वायरलेस होता है और एक ऐसे भी होता है वायर वाला।
अब दोस्तों आपको ये बात याद रखनी है कि जो स्टैंडर्ड कीबोर्ड है उसमें कीज़ की संख्या होती है एक सौ चार और साधारण जो कीबोर्ड होता है एक सौ एक से लेकर एक सौ बीस कीज़ होती हैं उसमें। आगे बात करते हैं टाइप ऑफ की, मतलब जो ये कीबोर्ड है इसके अंदर कौन टाइप ऑफ की कौन कौन सी होती है। तो देखिए दोस्तों, एक होती है टॉगल की। टॉगल की का मतलब होता है जो एक बार दबाने पर ऑन और अगली दबाने पर ऑफ हो जाए, जैसे कैप्स लॉक। जब आपको कोई वर्ड कैपिटल करना होता है तो आप कैप्स लॉक कर देते हो और कैप्स लॉक बंद करोगे तो वो फिर से स्मॉल हो जाएगा, है ना। जैसे इस ये वर्ड लिखा है आपके सामने, ठीक है, इसको आप अगर टॉगल दोगे तो किस तरीके से लिखोगे ये आप मुझे बताओ। मतलब जैसे एम लिखा है, एम को टॉगल दोगे तो ये कैपिटल हो जाएगा, ए कैपिटल है टॉगल करोगे तो क्या हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा, है ना। तो जो कैपिटल है वो स्मॉल हो रहा है और जो स्मॉल है वो कैपिटल हो रहा है टॉगल देने पे, ठीक है। अगला दोस्तों इसमें होती है अल्फ़ाबेट की। ये सब हम कीबोर्ड की बात कर रहे हैं कि कीबोर्ड के अंदर क्या क्या है। अल्फ़ाबेट्स की होती है, ए बी सी डी जिसको आप बोलते हो। फिर न्यूमेरिक की होती है, न्यूमेरिक की में जीरो से नौ होती है और ये जो भी साइन वाले मैथमेटिकल ऑपरेशन के होते हैं उनकी होती है। फिर फंक्शन कीज होती हैं, फंक्शन की कितनी होती है ये आपको याद रखना है, एफ वन से एफ ट्वेल्व तक होती है, मतलब बारह टोटल फंक्शन की होती है। अब दोस्तों आगे हम बात करते हैं कॉम्बिनेशन की या फिर मॉडिफायर, जिसे आप संयोजक की भी कहते हो, जिसमें ऑल्ट, कंट्रोल, शिफ्ट ये सारी होती हैं, ठीक है। फिर टैबलेटर की, टैबलेटर की ये दोस्तों कर्सर की जगह से दूसरी जगह ले जाती है। ये जो की होती है कर्सर को एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है, या फिर किसी पैराग्राफ जो होता है उसको इंडेंट करने के लिए होता है, मतलब एक जगह छोड़ दे, वो ये टैबलेटर की काम करती है। जिसे आप टैब बोलते हो ना, टैब करते हुए जगह छोड़ती नहीं है, तो वो काम ये करती है। अगली दोस्तों है स्पेस बार की। स्पेस बार की कीबोर्ड की सबसे बड़ी की होती है। सवाल पूछता है कि कीबोर्ड की सबसे बड़ी कौन सी की है, तो स्पेस बार की। फिर एस की है जिसे मतलब किसी चलते प्रोग्राम को रोकने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। फिर एरो की होती है जो कि चार होती हैं, ठीक है। एरोस की कितनी होती है, चार होती हैं, लेफ्ट, राइट, अप, डाउन, ये मूव करती हैं, है ना। अब अगला दोस्तों हम पढ़ेंगे माउस के बारे में। तो माउस का आविष्कार डगलस सी एलेजबर्ट ने किया था। माउस का आविष्कार डगलस सी एलेजबर्ट ने किया था और माउस को हम पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं, ये आपको बात याद रखनी है। पुराने माउस को हम मैकेनिकल माउस कहते थे और नए माउस को हम डिजिटल माउस कहते हैं। माउस के तीन बटन होते हैं, कौन कौन से होते हैं?
एक तो होगा राइट बटन जिससे आप कट कॉपी पेस्ट करते हो। फिर होता है लेफ्ट बटन जिसमें क्या करते हैं, एक बार आप सिलेक्ट करते हो और दो बार दबाने पर डॉक्यूमेंट या कोई भी फाइल होगी वो ओपन हो जाएगी। स्क्रॉल की, स्क्रॉल का मतलब होता है वेब पेज को ऊपर नीचे करने के लिए हम इस की का यूज़ करते हैं, सॉरी इस बटन का यूज़ करते हैं। अब हम पढ़ेंगे तीसरी अपनी इनपुट डिवाइस को एम आई सी आर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर या फिर रिकॉग्निशन। इसका उपयोग आपने देखा होगा बैंक चेक में किया जाता है एम आई सी आर का। अब ओ सी आर की बात करते हैं, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर। ये हाथ से लिखने या फिर प्रिंटेड डाटा को आस्की में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। आस्की का फुल फॉर्म क्या है? American Standard Code for Information Interchange. अगली दोस्तों इनपुट डिवाइस है O M R. O M R का मतलब optical mark reader. Optical mark O M R sheet आप सभी को मिलती है, जो भी बच्चे एग्जाम देते हैं तो उसी को बोलते हैं। इसकी सहायता से कॉपी चेक की जाती है, ठीक है। चलिए फिर हमारा आता है स्कैनर, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो स्कैनर के दो फॉर्मेट होते हैं। स्कैनर के कितने फॉर्मेट होते हैं? दो फॉर्मेट होते हैं। पहला होता है पी डी एफ फॉर्मेट और दूसरा होता है जे पी ई जी फॉर्मेट। जैसे कोई डॉक्यूमेंट आप स्कैन करते हो तो वो दो फॉर्मेट में बन सकता है, एक तो पी डी एफ आप बना सकते हो, दूसरा जे पी ई जी। अब दोनों का ही फुल फॉर्म हम देख लेते हैं कि फुल फॉर्म क्या होगा। तो पी डी एफ का फुल फॉर्म होता है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट और जे पी ई जी का फुल फॉर्म होता है जॉइंट पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप्स, ठीक है। तो पी डी एफ में आप डेटा को पी डी एफ में कन्वर्ट कर रहे हो, सेव कर रहे हो मतलब, और जे पी ई जी में फ़ोटो और सिग्नेचर ये सब का काम आपको डायरेक्टली ऐसे जैसे फ़ोटो में नहीं खींचते तो वैसे ही वो रहता है। अगली दोस्तों हमारे इनपुट डिवाइस है B C R, bar code reader इसका फुल फॉर्म होता है। अब नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे आउटपुट डिवाइस, ठीक है, जो भी आउटपुट डिवाइस से बची हैं, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी इस तरीके से हो जाती है तो शॉर्ट शॉर्ट करके हम चीज़ों को पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।